स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और संदरी दोर्चा को मौस्चराइज और हाइड्रेट करने का गुर्ण पाएजाता है नियमित चंदन पाउडर का इस्तवाल करने से त्वचा को ठंड़क मिलती है साती त्वचा की नमी परकरार रहती है चंदन पाउडर में अंटी-micovier और एंटी-oxidant properties पाये जाते हैं जो स्किन सम मंदी कई समस्याओं को जड़ से खत्म करने में मदद करते हैं। चंदन पाउडर का नियमित इस्तमाल करने से इसकिन पर प्ताक्रितिक निखार आने लगता है। इसके साथ ही तोचा को यंग और हल्दी बनाये रखने के लिए गुलाब चल का इस्तमाल सबसे ज़्यादा किया जाता है। गुलाब चल में एंटी आक्सिडेंट और एंटी इंफ्लेमेटर प्रोपर्टीज पाये जाते हैं। जो न सिर्फ तोचा को हाइडरेट करते हैं बलकि चहरे की निखार को बढ़ाने में भी मदद करते हैं। गुलाब चल के नियामित अस्तमाल करने से इसकिन ड्राय होने से बची रहती है। गुलाब चल में एस्ट्रेजेंट प्रोपर्टीज पाये जाता है जो चहरे के ओपेन पोर्स को कम करने में मदद करता है। जिससे चहरा यंग और हेल्दी नजराने लगता है। तो फिर चंदन पाॉडर और गुलाब चल को चहरे पर कैसे अपलाई करना है इसके बार में जाने के लिए बने रेश वीडियो के साथ। इसके लिए एक बॉल में एक चमच चंदन पाॉडर ले ले। इसके बाद इसमें तीन से चार चमच गुलाब जल डाल कर अच्छे से मिक्स कर लिए जब यहां अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे अपने फेस पर अपलाई करें सूखने पर ठंडे पानी से धोले वीक में दो से तीन बारी से रिपीट करने से बहतर रिजल्ट मिलेंगे चंदन पाउडर और गुलाब जल से बने इस पैक का नियमित इस्तमाल करने से इसकिन टाइट होगी, चहरे के दाग धबे दूर हो जाएंगे साथी तवचा यंग और हेल्दी नज़र आने लगेगी तो फिर आज आपने इस वीडियो में चहरे पर चंदन पाउडर के साथ गुलाब जल लगाने के कुछ बहतर इन फायतों के बारे में जाना आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवश्य ही पसंद आया होगा हमारे नएने स्वास्ति और संदरी संबंधी जानकारी को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारे वीडियो पसंद आई हो इसे लाइक और शेर जरूर करें ताकि इसे तरह हम नएने जानकारियां आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद